सो हेलो गाइस, आपका स्वागत है आज के इस नए वीडियो पे। और आज हम बात करने जा रहे हैं बाइक की डिलीवरी लेते टाइम किन चीज़ों को हमें ज़रूर चेक करने चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं स्क्रैचेस की। जब गाड़ी डिलीवरी वैन से बाहर निकलती है या जब गाड़ी डिलीवरी वैन पे चढ़ती है तो कई बार क्या होता है, बाइक के साइड हैंडल मतलब handle and side box and sari guard, tank, back light and indicator पे स्क्रैचेस लग जाते हैं या कई पार्ट्स बैंड हो जाते हैं। तो हम डिलीवरी टाइम इन बातों को देख नहीं पाते हैं और इन चीज़ों को चेक नहीं कर पाते हैं। जब हम घर आके देखते हैं तो कहीं स्क्रैचेस या कहीं बैंड देखने पर हमें बाद में लगता है कि हाँ ये तो बैंड है। अगर आप शोरूम पे जाओगे इस चीज़ों को बोलने तो वो इनकार कर देंगे, वो आपको ही गलत ठहरा देंगे। तो आपको क्या करना है, डिलीवरी लेते टाइम या उससे पहले आपको इन चीज़ों को ज़रूर चेक करना है। पहला हैंडल, साइड बॉक्स, sari guard, tank, backlight and indicator. और हम बात करते हैं अब चेचिस की। चेचिस गाड़ी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपको पता ही है। जब आप गाड़ी की डिलीवरी लेने जा रहे हैं उससे पहले क्या बोले कि हमें गाड़ी को एक बार चला के देखना है, टेस्ट ड्राइव करना है अपनी गाड़ी का ही। और आप गाड़ी चलाइए, बाहर ले जाइए, खाली रोड देखिए, थोड़ा सावधानी से या क्या कीजिए, दो दूसरा या तीसरा गियर लगा के हैंडल को छोड़ दीजिए। अगर आप हैंडल को छोड़ देते हैं और देखें ये कि गाड़ी सीधा जा रही है कि नहीं, अगर गाड़ी थोड़ा लड़खड़ा रही है या इधर उधर हिल रही है तो आप ज़रूर हैंडल पकड़ लें। अगर गाड़ी सीधा चल रही है तो ठीक है, उससे क्या पता चल जाएगा कि कोई चेचिस में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आपकी गाड़ी की चेचिस सही है कि नहीं, ये आपको पता चल जाएगा। अब हम बात करते हैं टायर की। टायर की इसलिए गाइस, कई बार क्या होता है कंपनी पुराने टायर लगा के दे देती है, तो आपको अपने टायर की डेट देखनी है, टायर कितनी पुरानी है ना, डेट चेक करना है। एक साल या छः महीना पुराना होना चाहिए टायर, उससे ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। उससे ज़्यादा पुराना होने से क्या होता है, गाड़ी की परफॉर्मेंस थोड़ा अंतर आने लगता है और समय से पहले ही टायर ख़राब हो जाती है। तो आप इन चीज़ों को ज़रूर ध्यान दें। अब हम बात करते हैं बैटरी की। बैटरी का भी आपको डेट चेक कर लेना है, बैटरी कितनी पुरानी है। अगर बैटरी ज़्यादा पुरानी होगी तो बैटरी बहुत जल्दी डेथ हो जाएगी और आपको फिर नई बैटरी लगवानी पड़ेगी और नया बैटरी बुलेट की महंगी आती है। next generation में बैटरी बहुत ही ज़्यादा खर्च होती है क्योंकि उसमें किक भी नहीं है, तो बैटरी के चलते आप फंस भी सकते हैं, इसलिए बैटरी पुराना है कि नया एक बार चेक कर लें डेट के हिसाब से। अब हम बात करते हैं हेलमेट की। बाइक के साथ सिर्फ एक चीज़ ही फ्री मिलती है, वो हेलमेट। उसके भी कहीं ना कहीं पैसे होते हैं। तो आपको क्या करना है, हेलमेट को आपको बॉक्स देंगे, बॉक्स को आपको वहीं खोलना है, वहीं हेलमेट को अच्छी तरह चेक करना है, कहीं कोई स्क्रैचेस तो नहीं है। By the way black helmet ही मिलता है, सिंपल हेलमेट, तो आपको पूरी तरह चेक कर लेना है। घर पे आकर आप देखते हो कहीं स्क्रैचेस, फिर अगले दिन जाते हो शोरूम में तो वो इनकार कर देंगे, उल्टा आप ही के नाम लगा देंगे कि आप ही के चलते कहीं स्क्रैचेस लग गया है, शोरूम में हमने नया ही दिया था खोल के। तो आपको वहाँ चेक कर लेना है, अगर कोई प्रॉब्लम दिखता है तो ज़रूर उनको बता के हेलमेट एक्सचेंज कर लें। अब हम बात करते हैं मीटर की। मीटर की क्यों? क्योंकि आपको मीटर में देखना है बाइक कितने किलोमीटर चली है। चार तीन किलोमीटर तो बाइक चलती ही है जब डिले वैन में चढ़ती है, डिलीवरी वैन में, और डिलीवरी वैन से जब उतरती है तब उतना ही चली होती है। देखना है कि बाइक आपकी कितने किलोमीटर चली है। ज़्यादा से ज़्यादा दस किलोमीटर, उससे अधिक आपकी बाइक नहीं चलनी चाहिए। अगर उससे अधिक बाइक चलती है तो क्या ही कर सकते हैं, बट आपको चेक कर लेना है कि कितनी चली है। क्योंकि कई बार क्या होता है, टेस्ट ड्राइव वाली गाड़ी शोरूम पर नहीं खड़े होने पर जो भी गाड़ी खड़ी रहती है उसको डीलर किसी और को चलाने दे देता है या टेस्ट ड्राइव के लिए दे देता है। बट आजकल के डीलर बहुत होशियार हो गए हैं, मीटर का वायर ही निकाल देते हैं। तो फिर भी एक बार आपको चेक कर लेना है। अब हम बात करते हैं बाइक की पेंट की। कई बार बुलेट या क्लासिक में देखने को मिला है कि उसके पेंट फूले रहते हैं या पपड़ी कहीं से छूट जाता है। तो आपको एक एक चीज़ देखना है, mudguard, tank and back mudguard की अच्छी तरह एक बार चेक कर लेना है। कई बार क्या होता है पेंट फूल जाता है, उस पपड़ी बन के निकलने लगता है, तो आपको अच्छे से हाथ लगा के देख लेना है। टैंक के साइड में आपको देखना है एंड मड गार्ड में भी साइड में ही आपको देखना है, जहाँ ब्लैक पेंट हो उसको भी एक बार आप ज़रूर चेक कर लें। अब हम बात करते हैं इंश्योरेंस की। हाँ, इंश्योरेंस इंश्योरेंस से कई बार आपको कोई नहीं बताएगा, बट मैं बताता हूँ। इंश्योरेंस में कई बार क्या होता है गाइस, इंश्योरेंस में जो भी गाड़ी का अमाउंट रहता है एक्स शोरूम प्राइस, उसमें कंपनी वाले क्या, डीलर क्या करते हैं, एक्स शोरूम प्राइस में दस हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये कम करके लिखते हैं। तो आपको एक बार चेक कर लेना है, जितना भी आपका एक्स शोरूम प्राइस है उसको आपको मिला लेना है अपने इंश्योरेंस पेपर में कि उसका प्राइस उतना लिखा हुआ है कि नहीं। अगर नहीं लिखा हुआ है तो आपको ज़रूर पूछना है कि इंश्योरेंस में उतना प्राइस क्यों नहीं लिखा हुआ है, क्योंकि मेरे साथ ही हुआ है। मेरा बाइक की प्राइस एक लाख छियासी हज़ार रुपये एक्स शोरूम थी उस समय, बट जब मैंने इंश्योरेंस देखा एक साल बाद, क्योंकि इंश्योरेंस में क्या होता है वो तीन साल चार साल का इंश्योरेंस देंगे, पहला देंगे फर्स्ट पार्टी और तीन साल का देंगे थर्ड पार्टी। तो उसमें क्या होता है, फर्स्ट पार्टी का आपको नेक्स्ट ईयर करवाना पड़ता है रिन्यूअल या नया इंश्योरेंस बनवाना पड़ता है फर्स्ट पार्टी। जब मैंने अपना इंश्योरेंस बनवाने ले गया तो मैंने देखा कि उसमें एक शोरूम प्राइस दस हज़ार रुपये कम लिखा हुआ है। तो आपको ज़रूर चेक करना है और उनसे सवाल नहीं पूछना कि अगर कम करके लिख रहे हैं तो क्यों कम करके लिख रहे हैं। अब हम बात करते हैं बाइक की वारंटी की। गाइस क्या होता है, कई बार वो वारंटी बढ़ा के देते हैं, ज़बरदस्ती तो नहीं करते, बट कई जगह क्या करते हैं वारंटी पहले से ऐड कर देते हैं। तो अगर आप वारंटी ले रहे हैं तो भी ठीक है, नहीं ले रहे थे तो भी ठीक है, बट अगर आप वारंटी ले रहे हैं तो आपको ज़रूर पूछना है कि वारंटी किस समय और कब काम आएगा और इसमें क्या क्या टर्म एंड कंडीशन है। तो आपको ज़रूर पूछ लेना है कि ये वारंटी कैसे काम करेगी, क्योंकि अगर बाई चांस कुछ हो ना, बट अगर कुछ कभी हो जाता है, अगर आप बोलते हैं तो वो क्या करते हैं उस बात को झुटलाते हैं या मतलब बोलते हैं कि हमारे टर्म एंड कंडीशन में ऐसा नहीं था। तो आपको पहले ही पूछ लेना है, उसके बाद वारंटी लेना है। अब हम बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, जो कि मैंने बहुत बड़ी गलती की थी, वो गलती आपको नहीं करना है। जब आपकी गाड़ी सब चीज़ हो जाए, जब बड़ी चाबी, फर्जी चाबी आपको दें फ़ोटो खिंचवाने के लिए, तब आपको क्या करना है, उस फ़ोटो को अपने मोबाइल से खींच लेना है। तो या शोरूम वाले फ़ोटो खींचते हैं तो उससे फ़ोटो ऑन द स्पॉट मांग लेना है, क्योंकि मेरे समय <laughs> मेरे समय मैंने फ़ोटो अपने मोबाइल से नहीं खींचा था और डीलर और शोरूम वाले ने फ़ोटो खींचा था, जो कि मेरा फ़ोटो आज तक नहीं मिला। मैंने कई बार शोरूम में भी बोला और मैंने इंस्टाग्राम पे मैसेज भी किया, बट आज तक डिलीवरी टाइम का फ़ोटो मेरे को नहीं मिला। आप इतनी बड़ी गलती ना करें और अपना फ़ोटो आप ले लें या अपने मोबाइल से क्लिक कर लें। वैसे तो आजकल क्लिक कर लेते, मैं क्या था ओवर एक्साइटेड था इसलिए फ़ोटो मैंने लिया नहीं। हाँ, आप ओवर एक्साइटेड ना होएं, सभी चीज़ों का ध्यान दें, एक एक चीज़ चेक करें, क्योंकि गाड़ी आप अढ़ाई दो लाख से अढ़ाई लाख रुपए दे के ले रहे हैं, ये छोटा अमाउंट नहीं है, तो आपका हक है एक एक चीज़ चेक करने का। सो गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर ले, कमेंट कर ले, शेयर कर ले और बहुत ज़्यादा पसंद आए चैनल सब्सक्राइब कर ले। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। बाय।